दोस्तो आज के इस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं 2TB हार डिस्की जो की WD की तरफ से आती है और दोस्तो इसको मैंने Amazon से पर्चेस किया था चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके पर्चेस के बारे में तो दोस्तो लगबग मैंने इसको 51.00 रुपे का Amazon से पर्चेस किया है जो की 2TB की है जैसा कि अभी आप देख भी रहे हैं अगर इसकी वारंटी बात की जाए तो इसकी वारंटी आपको 3 साल की मिल जाती है को साफ्ट कर दिया है और अगर आब एक प्लाइस डियो के तरफ से ऑल डेड़ी देखने को मिलते हैं तो इसक वीडियो में आपको आगे दिखाऊंगा तो चलिए दौस तुरी दोस्तो फटाफश हमक न इसके बाग अबर को open कर लेते हैं और box के अंदर हमें हमारी hardisk देखने को मिल चुकी है और box के अंदर आपको एक data cable भी मिल जाती है तो box के अंदर आपको इतना ही content देखने को मिलता है जैसा कि अभी आप देख रहे हैं दोस्तो इस hardisk के अंदर आपको data cable मिलती है वो USB 3.0 वाली cable है और दोस्तो अगर इसकी build quality की बात की जाए तो इसके अंदर आपको data cable मिलती है इसकी build quality आपको काफी बहतरी मिलती है और ये काफी जादा आपको मजबूत देखने को मिलेगी और इसके अगर port की बात की जाए तो आपको कुछ इस तरह के port इसके अंदर देखने को मिल जाते है data cable के अंदर चलिए दोस्तो फटा-फट जल्दी से अब देखते हैं कि हमारी जो hardisk है और इसका look हमें कैसे देखने को मिलता है और दोस्तो बॉटम में आपको दो option देखने को मिल जाते हैं एक cable लगाने का option आपको मिल जाएगा और साथ-साथ यहां आपको bottom में ही एक light का भी option यानि कि LED light का option देखने को मिल जाता है इस hardisk के अंदर जैसा कि अभी आप port के ऊपर देख भी रहे हैं चली दोस्तो फटा फट जल्दी से मैं इसके अंदर आपको data cable लगा के दिखाता हूँ और जैसा कि दोस्तो अभी आपने देखा मैंने यहां पर data cable लगा दी है और दोस्तो अब हम इस hardisk को अपने laptop से connect करेंगे यानि कि अपने computer से connect करेंगे और देखेंगे कि इस hardisk के अंदर हमें जो capacity मिलती है वो 2TB में से कितनी देखने को मिलती है तो जैसा कि दोस्तो अभी आप देखें मैंने अपनी hardisk को अपने laptop से connect कर दिया है और दोस्तो अगर यहां 2TB में से size की बात की जाए तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं मैं इन सबी software के वारे में आपको details में बता दूँगा और इसके अंदर आपको एक notes भी देखने को मिल जाएगा तो आप इस notes को पढ़के इस hardisk के वारे में और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं और जैसी दोस्तों आप WT software के folders के अंदर आते हैं तो यहाँ आपको Mac और Windows के लिए अलग-अलग software देखने को मिल जाते हैं इस hardisk के अंदर खैर हमारे पास Windows है तो चलिए हम Windows के अंदर देखते हैं कि Windows के अंदर हमें किस तरह के software देखने को मिलते हैं खर चलिए दोस्तों फटा फट जल्दी से देखते हैं कि हमारी जो hard disk के इसकी data transfer की speed वो हमें कितनी इसके अंदर देखने को मिल जाती है आप दोस्तों मैं यहां काफी सारे data को इसके अंदर transfer करके आपको दिखाऊंगा और हम देखेंगे कि हमें कितनी speed इसके अंदर देखने को मिलने वाली है तो दोस्तों left hand side पर आप देखें यह मेरी hard disk है और दोस्तों यहां right hand side पर आप देखें जो चार folder है मैंने इनको select किया है अपने computer के अंदर से जिसका size के अगर बात कि जाए तो इसका size लगमक 100GB से उपर कर इनका size है और दोस्तों इन सभी data को मैं अपने hard disk के अंदर अभी copy करने वाला हूँ और देखते हैं कि हमें कितनी speed मिलती है दोस्तों मैं जो data copy करने वाला हूँ hard disk के अंदर इसके अंदर मैंने यहां videos को copy किया है और videos के साथ मैंने यहां पर images है और हमारी काफी सारी files वगरा है जैसे की games वगरा है उन सभी को मैंने mix करके यहां पर copy किया है अपने hard disk के अंदर अब चलिए हम देखते हैं कि हमें कितनी speed maximum मिलने वाली है इस data को copy करने के दोरान तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें यहां जो data transfer की speed आपको देखने को मिल रही है वो 40 से लेके 50 Mbps के आसपास देखने को मिल रही है दोस्तों अगर इस hard disk के average transfer speed के अगर बात की जाए तो वो आपको 45 Mbps तक की देखने को मिल जाएगी जो की मेरे हिसाब से काफी अच्छी है हलाकि company ने इसके वारे में और जादा बताया है लेकिन अगर actually speed आगर आप देखें तो यहां आपको 45 Mbps तक की speed देखने को मिल रही है तो खेर दोस्तों फलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मिद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीज़े शेयर कीज़े और इस चैनल को subscribe करना बिल्कूल लगो बोलने तो चलिए फलाल इस वीडियो को finish करते हैं और मिलते हैं ऐसी एक और मदेदार वीडियो के साथ